Dark fringe, bright fringe. Imagine करना मैं स्क्रीन के लिए लिख रहा हूं। First dark, second dark, third dark, centre से कितनी दूरी बनेगी? Bright fringe, first bright, second bright, third bright, और बीटा हमको मालूम है लैम्डा डी अपॉन डी। मुझे केवल बीटा का फॉर्मूला याद रखना है, बाकी सब मैं इससे करूंगा। अब मैं बोलूं कि स्क्रीन पर, स्क्रीन पर ये सेकंड डार्क, ये फर्स्ट डार्क, ये थर्ड डार्क, डार्क चल रहा है, ये फर्स्ट ब्राइट, ये सेकंड ब्राइट, ये थर्ड ब्राइट। स्क्रीन पर <clears throat> सेकंड डार्क और थर्ड ब्राइट के बीच में डिस्टेंस कितना होगा? तो दिख रहा है ये थ्री बाई टू बीटा और ये थ्री बीटा, यानी कि वन पॉइंट फाइव बीटा, यानी कि थ्री बाई टू बीटा। मैं आपसे पूछता हूं स्क्रीन पर एक साइड ही पूछ रहा हूं अभी हाल, सेम साइड, ये सेम साइड पूछ रहा हूं मैं, ये माना नीचे नहीं पूछ रहा हूं, सेम साइड। अगर मैं आपसे पूछता हूं स्क्रीन पर एक साइड पर फर्स्ट डार्क और थर्ड ब्राइट में कितना सेपरेशन होगा, तो ये बीटा बाई टू, ये थ्री बीटा, यानी कि टू पॉइंट फाइव बीटा, और बीटा कितना है lambda D upon D. Central reference से खटाक साहब बोलोगे, अगर मैं किसी भी जगह कुछ पूछूं, किसी भी एंगुलर पोजीशन की बात करूं, बताइए सेकंड बीटा की एंगुलर पोजीशन क्या होगी? जैसे बोला सेकंड बीटा की एंगुलर पोजीशन क्या होगी, तो ये डिस्टेंस होगी टू बीटा, ये होता है डी, ये होगी इसकी एंगुलर पोजीशन। कुछ भी मान लो, फाइव मान लो, थीटा मान लो, कुछ भी मान लो। अब जैसे बोला एंगुलर पोजीशन, आप बोलोगे tan phi is equal to two beta upon D, two upon D बाहर कर लो और बीटा को लिख दो लैम्डा डी अपॉन डी, जिसे डी कैंसिल हो गया टू लैम्डा अपॉन डी, ये आपके पास आ गया टेन ऑफ फाइव। और एंगल बहुत छोटा होता है तो आप इसको फाइव भी कह सकते हो। एंगल बहुत छोटा होता है तो tan phi is equal to five मान सकते हो। अब इसमें देखिए, इसमें केवल आपका बीटा आपका फॉर्मूला मालूम है तो आप आराम से क्वेश्चन कर सकते हो। इसका मतलब हमारे पास सीधे मुंह जबानी चलेगा, तो मैं ऐसे लिख रहा हूं अभी हाल, तो बस मैंने बोलो beta by two, three by two beta, five by two beta, एक साइड चल रहे हैं। ये डार्क फ्रिंज की पोजीशन हो गई और ब्राइट की बीटा, टू बीटा, थ्री बीटा। अब आराम से कोई भी दो के बीच का डिफरेंस निकालना है कर लीजिए, किसी की निकालनी एंगुलर पोजीशन कर लीजिए, आपका आराम से क्वेश्चन हो जाएगा।
हाँ हाँ, कभी आपसे कह दें अपर साइड तो कह दीजिए थर्ड ब्राइट और नीचे कह दे फाइव आपके लिए डार्क, तो थर्ड ब्राइट और फिफ्थ डार्क, तो उसकी पोजीशन बना लीजिए। वो आपको बनना है beta by two, three by two beta, five by two beta, seven by two beta, तो नाइन बाई टू बीटा। ये तो अपन ऐसे बना रहे हैं। फोर्थ पे हो जाएगा सेवन बाई टू बीटा और फिफ्थ पे हो जाएगा नाइन बाई टू बीटा। तो एक साइड तो हो गया आपके लिए नाइन बाई टू बीटा और नीचे साइड ले रहे हैं थर्ड बीटा, तीसरी ब्राइट ले रहे हैं। तो आप देख सकते हो दोनों को जोड़ना है, डिफरेंस नहीं करना है। ऊपर नाइन बाई टू यानी कि फोर पॉइंट फाइव, नीचे कितना थ्री बीटा यानी कि सेवन पॉइंट फाइव बीटा, वो आपका जवाब हो गया दोनों के बीच का सेपरेशन। अब इस केस में मेरा ऐसा हो गया कि इस समय यहाँ पर ये जा रहा आपके लिए सपोज फिफ्थ डार्क फ्रिंज और नीचे आ रहा है थर्ड ब्राइट फ्रिंज, और आपसे पूछा इनके बीच की डिस्टेंस क्या होगी। ऐसा आया नहीं क्वेश्चन, लेकिन कभी आ भी जाए तो उसमें घबराना नहीं है। फिफ्थ डार्क की वैल्यू हो गई नाइन बाई टू बीटा, ये हो गया, और ये हो गया आपका थ्री बीटा। नाइन बाई टू का मतलब साढ़े चार, ये मिला के हो गया सेवन पॉइंट फाइव बीटा, यानी कि सेवन पॉइंट फाइव बीटा की जगह लैम्डा डी अपॉन डी, बस ये आपका जवाब हो गया। कुल मिला के आप कोई सा भी ऐसा क्वेश्चन कर सकते हैं। तो ऐसा क्वेश्चन नो डाउट हमेशा आता रहा एग्जाम में, तो एक क्वेश्चन आपके पास आ रहा है और आप इसमें कोई सा भी क्वेश्चन बना सकते हैं। अब इसमें फ्रिंज पैटर्न के हिसाब से कुछ बातें इंपॉर्टेंट है बच्चों, जो आपको ध्यान करना, रिकॉल करना है। जो भी मैं यहाँ पर फ्रिंज पैटर्न ऑब्टेन कर रहा हूँ, अगर इस पूरे फ्रिंज पैटर्न को, ये आपके हमेशा क्वेश्चन बनते हैं, जैसे आप कहते हैं लेंस को पानी में रख दें, मिरर को पानी में रख दें, प्रिज्म को पानी में रख दें, ऐसे वाईडीएससी को पानी में कर दें, जैसे मीडियम चेंज हुआ, एयर की जगह पानी, आपको मालूम लैम्डा कम हो जाएगा, और लैम्डा कम हो जाएगा तो फ्रिंज विड्थ कम हो जाएगी, और फ्रिंज विड्थ कम का मतलब फ्रिंज विड्थ आपकी लीनियर हो या एंगुलर हो, हर चीज़ कम हो जाएगी। कई बार आ चुका है क्वेश्चन, अगर हम वाईडीएससी को पानी में करें तो फ्रिंज पैटर्न पे क्या इफेक्ट पड़ेगा, आपको दिख जाएगा। दूसरा, अगर मैं आपसे कह दूं स्लिट एस वन एस टू है, एक के सामने कोई माइका फिल्म रख दी, ध्यान करो माइका फिल्म जिसका म्यू देंगे, थिकनेस देंगे, उससे ऑप्टिकल पाथ डिफरेंस डेवलप होता है mu minus one into T, mu minus one into T जितना पाथ डिफरेंस के इक्विवेलेंट होगा फ्रिंज पैटर्न का सेंटर वहां शिफ्ट हो जाएगा। और ये पक्की बात है, अगर मान लो मैं आपसे कहता हूं, अगर मैं आपसे कहता हूं कि ये, इसको यहां समझें, अगर मैं आपसे कहता हूं कि ये S1 है और ये S2 है और ये मान लो रेफरेंस के साथ सेंटर पॉइंट, अगर इसके सामने रखा तो इधर शिफ्ट होगा, अगर इसके सामने रखा होता तो नीचे शिफ्ट होता, और जितना शिफ्ट है वो बराबर है mu minus one into T. ये जो शिफ्ट एस है ये जिस भी करस्पॉन्डिंग ऑप्टिकल पाथ डिफरेंस के बराबर है। सपोज मान लीजिए अगर ये वैल्यू होती टू लैम्डा, इसका मतलब जिसके सामने रखा उधर शिफ्ट होगा और दो फ्रिंज शिफ्ट हो जाएगी, इसका मतलब जहां पहले सेकंड ब्राइट बन रहा था वहां पे अब सेंट्रल मैक्सिमा बनेगा, जहां पे सेकंड ब्राइट बन रहा था वहां पे सेंट्रल मैक्सिमा बनेगा। अगर मैं कहता हूं कि ये शिफ्ट इधर हो रहा है, कभी पूछे कितने नंबर ऑफ फ्रिंजेस, तो इसको नोट कर लो, नंबर ऑफ फ्रिंजेस शिफ्टेड, एक बार आ चुका है क्वेश्चन, बराबर इसको अगर एन लिखता हूं तो mu minus one into T upon lambda, इसे नोट कर लो, वेरी इंपॉर्टेंट। टेलीग्राम में मैं जो क्वेश्चन दूंगा आपको, मेरे उसका टेलीग्राम का जो चैनल है उस पर आज क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे पीडीएफ फॉर्म में। तो उसमें आपको मिलेगा कि अगर मैं आपको म्यू दे रहा हूँ, मैं टी दे रहा हूँ, आप इससे शिफ्ट की वैल्यू निकाल लोगे और शिफ्ट वैल्यू निकाल कर जो भी वेवलेंथ दी है उसमें अगर आप डिवाइड कर दोगे लैम्डा का तो आ जाएगी कितनी फ्रिंजेस शिफ्ट होंगी। फ्रिंज पैटर्न शिफ्ट होगा जिसके सामने आपने उस माइका फिल्म को रखा है, और कितनी शिफ्ट होंगी ये डिपेंड आएगा एन कितना आता है। अगर एन दो आता है, जैसा अभी आप देख सकते हो यहाँ पे ये एन अगर दो है तो दो फ्रिंज शिफ्ट हो जाएगी, अगर ये टेन आता है तो टेन शिफ्ट हो जाएगी, वो डिपेंड करता है वैल्यू रख करके एन कितना आता है। मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फॉर योर सबसे पास एग्जाम कौन सा है, उसी की तैयारी सबसे ज्यादा चल रही है। इसमें सब चीज आ गई आपकी। <clears throat> फ्रिंज पैटर्न के लिए और जो भी आप इसमें क्वेश्चन चाहें तो ऐसे बना सकते हैं। मैं ऐसे बोलूं, एक यहां रख दी, एक यहां रख दी, सुनना ध्यान से, यहां पे म्यू वन टी वन, यहां पे म्यू टू टी टू, अगर दोनों रखने के बाद भी सेंट्रल मैक्सिमम वही बन रहा है, इसका मतलब जितना उसने ऑप्टिकल पाथ डिफरेंस दिया उतना इसने दिया, तो दोनों के शिफ्ट को बराबर कर देंगे, यानी एक तरह से हम लिख देंगे, अगर दोनों जगह रख देते तो हम कहते म्यू वन, दोनों शिफ्ट बराबर कर दें, इसका मतलब दोनों के सामने रखने के बावजूद अभी भी सेंट्रल मैक्सिमम वहीं का वहीं है। यहां भी आपने एक रख दी, यहां भी आपने रख दी, एस वन एस टू के हिसाब से दोनों के सामने रखने पर दोनों में ऑप्टिकल पाथ डिफरेंस बराबर अगर दिया हो तो वापस से central maxima as it is वहीं का वहीं बनेगा।
अब जो आपका डिफ्रैक्शन वाला केस है जरा उसको देखें। सिंगल स्लिट डिफ्रैक्शन, इस स्लिट के विड्थ है, इसको अपन ए से बता रहे हैं, ये डी है। फर्स्ट डार्क या मिनिमा, इधर भी फर्स्ट डार्क या मिनिमा। इसमें ये सेंट्रल मैक्सिमा फैला हुआ है। ये सेंट्रल मैक्सिमा के लिए अगर इस एंगल को मैं थीटा बोलूं तो ये टू थीटा, इसकी एंगुलर विड्थ हो जाएगी, इसको अपन एंगुलर विड्थ कर सकते हैं ए डब्ल्यू, और ये हो जाएगी इसकी लीनियर विड्थ, इसको अपन लिख सकते हैं L W. Angular width of central maxima और linear width of central maxima. अभी तक जब भी क्वेश्चन आया बच्चों को आराम से हलवा लगा क्वेश्चन, क्योंकि जनरली इसमें पूछें तो आपको इसकी वैल्यू आराम से मिल सकती है। हल्का सा रिकॉल करिए, यहाँ पे सेंट्रल तो बन गया मैक्सिमा जो कि रेफरेंस है पैटर्न के लिए, डिफ्रैक्शन पैटर्न में, लेकिन अगर हम मिनिमा की बात करें तो इसमें मिनिमा के हिसाब से होता है A sine theta is equal to lambda two lambda three lambda, ये फर्स्ट मिनिमा। अब देखो कंफ्यूजन होता है, वहां पे lambda two lambda three lambda bright fringe के होते थे, यहाँ पे first minima second minima third minima. और जो मैक्सिमा की बात करें तो ए साइन थीटा बराबर three lambda by two, five lambda by two, seven lambda by two. ये अपन जब पढ़ते हैं तो पूरा डिराइव होता है अच्छी तरह से, अपन को ध्यान रखना है। यहाँ पे कहीं लैम्डा बाई टू नहीं आ रहा है, three lambda by two, this is first maxima, second maxima, third maxima. और दोनों साइड फर्स्ट मिनिमा के हम अगर देखते हैं तो A sine theta is equal to lambda, तो sine theta is equal to lambda upon A, theta is very small, तो साइन थीटा को हम मान सकते हैं theta is equal to lambda upon A, और अगर थीटा लैम्डा अपॉन ए आ गया तो टू थीटा क्या हो गया, एंगुलर विड्थ हो गई two theta, that means A W is equal to two lambda upon A, ये एंगुलर विड्थ हो गई। और लीनियर विड्थ क्या हो जाएगी वो आप आराम से बना सकते हो। अगर मैं यहाँ से लीनियर विड्थ को निकालूं तो इसको मान लो कुछ देर के लिए x, तो tan theta is equal to x upon D, तो x is equal to D tan theta. No doubt जब थीटा स्मॉल होता है तो हमारे फिजिक्स में चलता रहता है tan theta equal to sine theta equal to theta, तो ये x is equal to D theta, D को रखा थीटा के जगह लैम्डा अपॉन ए, एक्स अगर डी थीटा के साथ डी लैम्डा अपॉन ए है, जब डबल करेंगे टू एक्स कर देंगे, एक्स अगर आपके पास आ रहा है डी लैम्डा अपॉन ए तो डबल हो जाएगा two D lambda upon A, और ये हो जाएगी इसकी linear width two D lambda upon A. तो केवल डिफरेंस क्या, डी से मल्टीप्लाई करना है। वापस से दोनों को लिख देते हैं एंगुलर विड्थ, तो टू लैम्डा अपॉन ए, और अगर लीनियर विड्थ दोनों में रिलेशन देखें तो L W is equal to D A W. जो डिस्टेंस है स्क्रीन की जहाँ पे हम डिफ्रैक्शन पैटर्न ऑब्जर्व कर रहे हैं वो डी। अब इसमें कोई सा भी क्वेश्चन करें कोई दिक्कत नहीं।